बेटी की जनमे दिन पर रात के देड़ बज़े फोन आता है बेटा फोन उठाता है तो मा बोलती है जनमे दिन मुबारक लला बेटा घुसा हो जाता है और मा से कहता है सुबह फोन करती इतनी रात को नेन खराब क्योंकि कहे कर फोन रख देता है थोड़ी दे बाद पिता का फोन आता है बेटा पिता पर गुस्ता नहीं करता बलकि कहता है सुबह फोन करते फिर पिता ने कहा मैंने तुम्हें इसलिए फोन किया है कि तुम्हारी माँ पागल है जो तुम्हें इतनी रात को फोन किया वो तो आज से 25 साल पहले ही पागल हो गई थी जब उसे डॉक्टर ने आपरेशन करने को कहा और उसने मना किया था वो मरने के लिए तयार हो गई पर आपरेशन नहीं करवाया रात के देढ को तुम्हारा जन्म हुआ साम 6 बज़े से रात देढ बज़े तक वो परसौपीड़ा से परिशान थी लेकिन तुम्हारा जञम होते ही वो सारी पिड़ा भूल गई उसके खुशी का ठेका आना नहीं रहा तुम्हारे जन्म से पहले डाक्टर ने दस्तकत करवाए थे कि अगर कुछ हो जाए तो हम जिम्मेदार नहीं होंगे तुम्हें साल में एक दिन फोन किया थे तुम्हारी नीन खराब हो गए मुझे तो रोज रात को 25 साल से रात के देड़ बजी उठाती है और कहती है देखो हमारे लल्ला का जन्म इसी वक्त हुआ था बस यही कहने के लिए तुम्हें फोन किया था इतना कहके पिता फोन रख देते हैं बेटा सुन हो जाता है सुबह घर जाकर मा के पैर पकड़कर माफी मांगता है तब मा कहती है देखो जी मेरा लाल आ गया फिर पिता से माफी मांगता है तब पिता कहते हैं आज तक यह कहती थी कि हमें कोई चिंता नहीं हमारे चिंता करने वाला हमारा लाल है पर अब तुम चले जाओ मैं तुम्हारी मा से कहूंगा कि चिंता मत करो मैं तुमारा हमेशा की तरह आगे भी ध्यान रखूंगा तब मा कहती है माफ कर दो जी बेटा है हमारा सब जानते हैं दुनिया में एक मा ही है जिसे जैसा चाहे कहो फिर भी वो लाल पर प्यार से हाथ फेरेगी सब जानते हैं दुनिया में एक मा ही है जिसे जैसा चाहे कहो फिर भी वो गाल पर प्यार से हाथ फिरेगी पिता अगर तमाचन अमारे तो बेटा सर पर बैठ जाए इसलिए पिता का सक्त होना भी जरूरी है माता पिता को आपकी दौलत नहीं बलकि आपका प्यार और वक्त चाहे उन्हें प्यार दीजिए मा की ममता तो अनमोल है धन्यवाद